नाराय, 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 कई बार हम सहज ही जूट बोल जाते हैं इस भाव के साथ, एक तो किसी को पता नहीं चलेगा या इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम तो जूट बोले और बच गये। किन्तो नाराय, शास्त कहता है कि जब हम जूट बोलते हैं, चाहे वो छोटे सी बात के लिए ही क्यों नहों, सहज यों नहों, हम नकारात्मत उर्जा की परत को लेयर को अपनी और आकर्शित कर लेते हैं। और फियर लेयर, हमारे जो सुक्षान्ती सेह सम्रिध्य भाजीवन हैं, वो लेयर उस पर जाकर बैठ जाए। जैसे आपने देखा होगा धूल की परत आगति आप रस्टिंग करते हैं। थोड़ी देर बाद आप देखते हूं कि धूल की परत कुना आ गई है। उसी प्रकारेदी आप जूल बोलते हैं। तो यह नकारात्मत निग्रेट्रिव एनर्जी की परत आपके सुक्षान्ती सेह सम्रिध्य पर बिच चाती है। इसलिए बारण बारणी वेतन करते हैं कि सच बोलिए, सच बोलिए, सच बोलिए, सच धन्यवाद, धन्यवाद, अज़िए।